हलो सु स्वाइब करते हूं आपका अपने सुधिव चैनल के उपर मैं हरबिसिंग और अगर आप देख रहे हैं इस सुधिव चैनल को पहली बार तो मैं आपको बता दूं कि इस चैनल के अपर हम करते हैं गिटार को रहें गिटार असन वह सिंपल इजी और क्वेक तो गाइस ये चैनल बिल्कुल आपके लिए है क्योंकि इस चैनल के उपर मैंने अलरी अपलोड कर रखे हैं 500 से ज़ादा गिटालसन जी हाँ 500 से ज़ादा including our masterclasses आपने हमारी masterclasses को अभी तक नहीं देखा है तो please channel की playlist में जाके masterclasses को जरूर चेक करिएगा बहुती assembled way में बहुती बहती बहतरीन गानों को मैंने आपके लिए merge करा है तो please एक बार चेक करिएगा आपके मतलब की बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी गाइस इस channel के उपर हम हिंदी, पंजाबी, नए, पुराने bollywood latest retro song हर तरह के गानों के guitar lessons करते हैं तो please अगर आपने इस channel को अभी तक subscribe नहीं करा है तो please कर लेजिए तो चलिए अब बात करते हैं आज की वीडियो की तो guys आज की वीडियो again एक master class होने वाली है जैसे कि आपको पता है हम अरीजी सिंग के गानों की पूरी की पूरी जर्नी कर रहे हैं पूरा का पूरा decade cover कर रहे हैं 2011 से लेके 2020 तक मैंने shortlist करे हैं 142 songs within 17 strumming pattern and इसको हमने divide करा है 17 videos में तो guys ये है इस जर्नी का 6th part इससे पहले इसकी 5 videos आज़री आ चुकी है तो अगर आपने उनको अभी तक check नहीं करा है तो please master class section में जाके इसको जरूर check कर सकते हैं बहुत ही जादा आपके लिए beneficial होंगी ये सारी की सारी videos तो guys इस video में हम कैसे गानों को arrange करने वाले हैं उसके बारे में बात करते हैं guys total इस video में हम एक strumming pattern के उपर 10 गानों को करेंगे एक strumming pattern and 10 गाने जी हाँ इसका जो sequence रहने वाला है guys हम 8 गानों को सिरफ open chords के उपर play करेंगे और हमारे 2 गाने होंगे जिसको हम capo की सहायता से play करेंगे तो guys ये तो रहा इसका sequence जो एक strumming pattern है जिसके उपर हम ये 10 के 10 गानों को play करेंगे सबसे पहले मैं आपको वो बता देता हूँ उसके बाद मैं आपको सिरफ guitar chords बताता रहूँगा और हम गानों को play करते रहेंगे तो guys चलिए सबसे पहले देख लेते हैं वो एक strumming pattern जिसके उपर हमारे और ये 10 गानों को play किया जाएगा वैस ट्रॉमिंग पैरन कुछ ऐसा है अगर आपके पास इस समय गिटार है तो उठा लीजिए साथ-साथ में practice करते हैं बहुत ही छोटा सा बहुत ही क्यूट सा स्ट्रॉमिंग पैरन है तो देखते हैं वो क्या है तो डाउन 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 बस यह है गाईस तो गाइज क्या है स्ट्रमिंग पैरन में इसको ब्रेकडाउन करते हैं इसको समझते हैं इसको डिवाइड करते हैं तो गाइस देखिए जब भी आप कोई strumming parent सीखने बैठें तो सबसे पहले ध्यान दें कि उसमें pause कितने हैं उसमें strokes कितने हैं तो गाइस इस strumming parent में सरफ एक pause है और हमारे total 5 stroke हैं तो चलिए इसको slowly समझते हैं तो गाइस पहले हमारा single down stroke आता है down फिर हमारा pause आता है और इसके बाद हमारे force stroke आते हैं down up down up बस यही यही है strumming parent guys down pause down up down up बस इसी में आपको control लेके आना है इसी को आपको flow देना है थोड़ा बहाना है और बहुत ही बहतरीन sound करेगा अरीजी सिंग के यह 10 कानों के उपर यह वाला strumming parent ठीक है तो जब आप इसको थोड़ा flow देंगे थोड़ा बहाएंगे तो कैसा sound करेगा यह करेंगे तो आपको अच्छे से समझा गया होगा आप अच्छे से practice कर पा रहे होंगे तो चलिए अब बढ़ते हैं हमरे गानों की तरफ तो गाई सबसे पहले हम जो गाना करने वाले हैं गाने का नाम है याद ह ना फ्राम दोवी राज रीबूट बहुत ज़्यादा फेवर्ट सौंग है यह मेरा तो गाई इसको प्ले करने के लिए हमें कैपो की ज़रूरत पढ़ने वाली है तो गाई अपना कैपो को लगा लीजिए अपने थर्ड फ्रेट के उपर अब बात करते हैं इसके गिटार क हमारा दूसरा गिटार कॉर्ड है डी मेजर हमारा तीसरा गिटार कॉर्ड है सी मेजर हमारा चौथा गिटार कॉर्ड है ए माइनर हमारा पांचवा गिटार कॉर्ड है ए मेजर और हमारा सिक्स तैन लास्ट किटार कॉर्ड है बी मेजर तो गाईज अगर आपको यह छे इस प्लेकर पाएंगे तो चलिए प्लेकर के देखते हैं इस गाने करो मेरे जाने पिछिड़ जाना पिरह हो दिए partly तुनें पिछिन जाना तेरा या लेना कि अ और आ साने पे पिगल जाना तेरा बूद बूद मुझे पे बरस जाना तेरा तिल तिल मुझे को वो तरसाना तेरा या धैना, या धैना, या धैना होटों से पलकू को खोलना पलको पे दर दू कू तोलना, दर दू कू चादर पे छोड़ना जो तेरे तकीए पिरी निदों में राते थी डली, जो तेरी रातों में सांसे थी चली यादयना, यादयना, यादयना I hope दोस्तों आपने इस कान को बहुत जादा इंजॉई किया होगा तो चलिए अब बढ़ते हैं हमारे next song की तरफ तो guys जो मारा next song होने वाला है गाने का नाम है तेरा होके रहूं from the way बहन होगी तेरी and guys इस काने को प्ले करने के लिए सबसे बहले कैपो को हर डाली जिए यह हमारा open guitar chords के उपर गाना प्ले होगा तो guys इस गाने को प्ले करने के लिए आपको 5 guitar chords आना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो देखते हैं वो 5 guitar chords कौन कौन से हैं तो guys हमारा पहला guitar chord है वो है A minor हमारा दूसरा guitar chord है F major हमारा तीसरा guitar chord है G major हमारा चौथा guitar chord है E minor एड हमारा फिफ्थ और लास guitar chord है D minor तो guys अगर आपको यह 5 guitar chords को प्ले करना आता है तो आप इस काने को easily play कर पाएंगे तो चलिए प्ले करके देखते हैं इस काने को चाहे दे यारा खुशिया हो जाए अब मैंसे हम दिल ने तूझे गादे यह फासलों को करने तो कम मागी मागी दूआ मागी है बस यही दूआ मागी है मैं दिन बगन तुझ में रहूं उफ तक न यारा करूं तेरा हो के रहूं मैं रहूं तेरा हो के रहूं तेरा हो के रहूँ, मैं रहूँ, तेरा हो के रहूँ बरसों से चाहा है जो वो चाहत है तू, चाहत है तू आखों ले खाब है जो वो खाब है तू, खाब है तू मेरी रूह का जो सुकूर मुझे पे तेरा जुनूर मागी मागी दुवा मागी है बस यही दुवा मागी है मैं दिन बगिन तुझ में रहूँ उफ तक न यारा करूं वो वो तेरा हो के रहूं मैं रहूं तेरा हो के रहूं आप दूस्तों आपने इस खान को भी बहुत जादा इंज्वाई किया होगा तो चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक सॉंग की तरफ तो गाइस जो मारा नेक सॉंग होने वाला है गाने का नाम है यह फितूर मेरा फ्रॉम तो भी फितूर इस गाने को प्ले करने के लिए आपको छे गिटार कॉड़ साना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो देखते हैं वह छे गिटार कॉड़ कौन-कौन से हैं जो इस काने में यूज हुए है तो गाइस हमारा पहला कीटार कॉड है वो है E major हमारा दूसरा guitar chord है A major हमारा तीसरा guitar chord है D major हमारा चौथा guitar chord है B major हमारा पांचवा guitar chord है F sharp minor and हमारा sixth and last guitar chord है B7 तो guys अगर आपको ये 6 guitar chords को play करना आता है तो आप इसकान को easily play कर पाएंगे तो चलिए play करके देखते हैं इस काने को जिन्दगी ने की है कैसी साजशे मांगी दूआ एक तुछ तक जा पहुंची परवर्दिगारा कैसी सुनी तुने मेरी कामोशी परवर्दिगारा ये फितूर मेरा लाया मुझको है तेरे करीब ये फितूर मेरा रहमत तेरी ये फितूर मेरा मैंने बगलार मेरा नसीम ये फितूर मेरा चाहत तेरी परवर्दिगारा आप दो सबने इस खाने को भी बहुत जाद एंजॉय किया होगा तो चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स सॉंग की तरफ तो गाइज उमरा नेक्स सॉंग होने वाला है गाने का नाम है पच्छताओगे इस काने को प्ले करने के लिए आपको पांच किटार कॉर्ट्स हाना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो देखते हैं वो पांच किटार कॉर्ट्स कौन कौन से हैं जो इस काने में यूज हुए हैं तो गाइज उमरा पहला किटार कॉर्ड है वो है E minor हमारा दूसरा guitar chord है C major हमारा तीसरा guitar chord है A minor हमारा चौथा guitar chord है B7 और हमारा फिफ्ट और लास guitar chord है B major तो गाइस अगर आपको ये पांच guitar chords को play करना आता है तो आप इस काने को easily play कर पाएंगे तो चलिए play करके देखते हैं इस काने को ओ मुझे छोड़ कर जो तुम जाओगे बड़ा पच्चता होगे सुनिया सुनिया गलिया देर चिरोले ना तेरी बुहे किसे होरे ले तू खोले ना देरी ओ शायर जाननी नू जे रू लाओगे बड़ा पच्चता होगे बड़ा पच्चता होगे तिरे दिना जिंदगी गुजारांगे किने जान जान किन्नो पुकारांगे किने करोगे जे करोगे जे दगा करोगे साड़े आली मौत तुसी वीता मरोगे ओ अल्ला देखदा जुल्म कमाओगे बड़ा पच्चता होगे मुझसे जो नजरे चुराने लगे हो लगता है किसी और गली जाने लगे हो खाब जो देखे हम दोनोंने मिलके दीरे दीरे क्यों दफनाने लगे हो करना तू होर बरबाद चड़ दे रोंदे आंदा लेणा सुआद चड़ दे जैसा नू प्यार लेई इन्ना तरसाओगे बड़ा पच्चता होगे बड़ा पच्चता होगे आप दोस्तों आपने इस कान को ये बहुत जाद जाद इंच्वाइ किया होगा तो चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स सॉंग की दरफ तो गाइस दो मारा नेक्स सॉंग होने वाला है गाने का नाम है बोलना फ्रॉम्दों वी कपूर अंड संस और इस कान को प्ले करने के लिए को चार गिटार कॉर्ट साना बहुत जादा लाज़मी है तो देखते हैं वो चार गिटार कॉर्ट कौन कौन से हैं जो इस काने में यूज हुए हैं तो गाइस जो मारा पहला गिटार कॉर्ट है वो है D minor हमारा दूसरा गिडार कॉर्ड है C major हमारा तीसरा गिडार कॉर्ड है F major और हमारा फोर्थ और लास्ट किडार कॉर्ड है Bb तो गाइस अगर आपको ये चार गिडार कॉर्ड को प्ले करना आता है तो ये गाना easily play हो जाएगा तो चलिए play करके देखते हैं इस गाने को चोटे आना चोटे मोसे रंग तेरा ढोलना इक तेरे बाजो दूजा मेरा कोई मोलना बोलना माही बोलना बोलना माही बोलना तेरे लिये आया मैं तो तेरे संग जाडा ढोलना वे तेरे नाळ जिन्दिडी बितावा कदी ने यो छोड़ना इश के दी डोरना सारे चट जाए माही तो ना चोड़ना बोलना माही बोलना बोलना माही बोलना I hope तो सबने इस कंगे बहुत जादा एंजॉय किया होगा तो चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स सॉंग की तरफ तो गाइस जो मारा नेक्स सॉंग होने वाला है गाने का नाम है जनम जनम फ्रॉम्दों भी दिलवाले इस काने को प्ले करने के लिए आपको 7 गिटार कॉर्ट साना बहुत जादा जरूरी है तो देखते हैं वो गिटार कॉन कॉन से हैं जो इस काने में यूज हुए है तो गाइस जो मारा पहला किटार कॉर्ड है वो है G मिजर हमारा दूसरा guitar chord है E minor हमारा तीसरा guitar chord है C major हमारा चोथा guitar chord है D major हमारा पांचवा guitar chord है A major हमारा 6 guitar chord है B minor एंड हमारा 7th and last guitar chord है F sharp तो गैस अगर आपको ये 7 guitar chords को play करना आता है तो आप इसकाने को easily play कर पाएंगे तो चलिए प्ले करके देखते हैं इस काने को तुम दर्द हो तुम ही आराम हो मेरी दुआओं से आती है बस ये सदा मेरी हो के हमें काही रहना कभी न कहना विदा तेरी बाहों में है मेरी दूनों जहाँ तु रहे जिधर मेरी जन्नत बही चल रही अगन है जो ये दो तरपा ना बुझे कभी मेरी मन तेही तु मेरी आरजु मैं तेरी आशकी तु मेरी शायरी मैं तेरी मौस की तलब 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 बस तेरी है मुझे ना सो में तू न शाबंक गुल आये ही मेरी महाबत का करना तू हक ये अदा मेरी हो के हमेशा ही रहना कभी ना कहना विदा I hope दोस अपने इस कान को बहुत ज़्यादा एंजॉई किया होगा तो चलिए बढ़ते हैं हमारे next song की तरफ तो guys जो मारा next song होने वाला है और देखते हैं वो गभाष कौन-कौन से हैं तो घस idea पहला गिटार कोड़ होने माला है वो है कि मिजर कि हमारा दूसरा घेटार कॉर्ड हैn मैनर हमारा श्राल कॉर्य कान मेंजर हमारा चो श्याल चौंस कि पलेश तो बाहुत है तो आप इसगान को easily play कर पाएंगे तो चलिए play करके देखते हैं इस गाने को पूल जी सी बाते दिल मुझे से विबाटे तो महर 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 बानिया खुद ही समझ के मुझे समझा दे तो महर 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 बानिया हो मैर बानिय जो दिल देज़ बानिय कह दे हो जो ना कभी कहा है ऐसे तेरा मैं जैसे मेरा तू ऐसे तेरा मैं जैसे मेरा तू दिल पे रहे जो ऐसे ही दोनों लगना जाए इश्क की नजए ऐ दिल फरेदी थमसा गया क्यों ऐसी वैसी बात सोच कर बस मेरा मेरे अभी ये रहा है तुझ पे आके दिल ये जो रुखा है ऐसे तेरा मैं जैसे मेरा तू ऐसे तेरा मैं जैसे मेरा तू आप दोस्तों आपने इस स्कान को भी बहुत जादा इंजुआए किया होगा तो चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स सॉंग की तरफ तो गाइस उमरा नेक्स सॉंग होने वाला है गाने का नाम है खामोशियां यह इसी मूवी का इस गाने को प्ले करने के लिए आपको टोटल सेवन किटार कॉड्समा बहुत जादा लाजमी है तो देखते हूं seven guitar chords कौन कौन से हैं जो इस काने में यूद हुए हैं तो गाइस उमारा पहला guitar chord है वह है D minor हमारा दूसरा guitar chord is C major हमारा तीसरा guitar chord is F major हमारा 4 guitar chord is B flat हमारा पांच्वा guitar chord is a major हमारा 6 guitar chord है A minor and हमारा 7th and last guitar chord है G minor तो गाइस अगर आपको यह 7 guitar chords को play करना आता है तो आप इस काने को बहुत easily play कर पाएंगे तो चलिए play करके देखते हैं इस खाने को खामोशिया आवाज है तुम सुनने तो आओ कभी चू कर तुम्हें फिल जाएंगी घर इनको बुलाओ कभी बेकरार है बात करने को कहने दो इनको जरा खामोशिया तेरी मेरी खामोशिया खामोशिया क्या उस गली में कभी तेरा जाना हुआ जहां से जमाने को गुजरे जमाना हुआ मेरा समय तो वही पे है ठेरा हुआ बताओं तुम्हे क्या मेरे साथ क्या क्या हुआ खामोशिया एक साथ है तुम गुन को इलाओ जरा खामोशिया अलफाज है कभी आगुन गुना ले जरा बेकरार है बात करने को कहने दो इनको जरा खामोशिया तेरी मेरी खामोशिया खामोशिया लिट्टी हुई खामोशिया खामोशिया आए होफ दोस्व आमने इस खानको यह बहुत ज़्यादा एंज्याए किया होगा दो चलिए बढ़ते हमारे next song की तरफ तो गाइस उम्हारा next song उने वाला है गाने गानान है बेखयाली from the week कबीर सिंग इस गाने को प्ले करने के लिए आपको टोटल आठ गिटार कोड़ाना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो देखते हैं वह एट गिटार कोड़ कौन कौन से हैं जो इस गाने में यूज हुए हैं तो गाइस जो मारा पहला गिटार कोड़ है वो है ए माइनर हमारा दूसरा किटार कोड़ है एफ मेजर हमारा तीसरा किटार कोड़ है जी मेजर हमारा चोथा किटार कोड़ है ए माइनर हमारा पांचवा किटार कोड़ है ए मेजर हमारा सिक्स किटार कोड़ है डी मेजर हमारा सेवंत किटार कोड़ है सी मेजर and हमारा 8th and last guitar chord है D minor तो guys अगर आपको ये 8 guitar chords को play करना आता है तो आप इसकाने को बहुत easily and बहुत ही बहतरीन wave में play कर पाएंगे तो चलिए play करके देखते हैं इसकाने को एक ख्याली में भी तेरा ही ख्याल आये क्यों बिछड़ना है जरूरी ये सवाल आये तेरी नजदी कियों की कुशी तेरे साबती इससे में फासले दी तेरे ते मिसाल आये मैं जो तुम से दूर हूँ क्यों दूर मैं रहूँ तेरा गुरूर हूँ तु फासला में का तु खाब सामेला क्यों खाब तोड़ दूरू हूँ है ये तड़पन है ये उलगन कैसे जिलू बिना तेरे मेरी अब सबसे है अनबन बनते क्यों ये खुदा मेरे ये जो लोग पाग है जंगल की आग है क्यों आग में जलू ये नाकाम प्यार में कुछ है ये हार में इन जैसा क्यों बनूँ राते देगनी बता बींदों में तेरी ही बात है बोलूँ कैसे तुने तुल तो खैयालों में साथ है नजर के आहे हर एक मनजर वेत की तरहा दिखर रहा है दर्द तुम्हारा बदन में नेरे जहर की तरहा उतर रहा है I hope दो साब ने इस खान गोई बहुत ज़दा एंजोई किया होगा तो चलिए बढ़ते हमारे last song की तरव तो guys जो मारा last song होने वाला है गाने का नाम है तेरे बिना तो guys इस गाने को play करने के लिए आपको कैपो की ज़रूरत पढ़ने वाली है तो guys अपने कैपो को उठा लीजिए और कैपो को लगा लीजिए अपने first fret के उपर अब बात करते हैं इसके guitar chords की तो guys इस गाने को play करने के लिए आपको total 6 guitar chord आना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो देखते हैं वो 6 guitar chord कौन कौन से हैं जो इस गाने में use हुए हैं तो guys जो मारा पहला guitar chord है वो है A minor हमारा दूसरा guitar chord है F major हमारा तीसरा guitar chord है G major हमारा चौथा guitar chord है E minor हमारा पाच्वा guitar chord है C major एड हमारा शिक्स्ट एन लास्ट guitar chord है D minor तो guys अगर आपको ये 6 guitar chords को play करना आता है तो आप इस काने को easily play कर पाएंगे तो चलिए play करके देखते हैं इस काने को तेरे बिना मर्ज आधा दूरा है इक दूद है शाम है ना सवेरा है तनहा हूँ मैं फिर भी तनहा नहीं दर ये है के पला हो न जाओं आ जाना निगाहों से इर्जाम दे अदाओं से पैगाम दे कोई तो मुझे नाम दे इश्क है बद गुमार बे असर हो रही है ये मेरी बाहे तू कहा है बे नजर हो रही है ये निगाहे तू कहा अपने दिल से मेरा हक मिटाने लगे मेरे हर ठाब को तुम जलाने लगे दिल में भरने लगा है दुआ तेरे बिना मर्ज आधा दूरा है इक दोंद है शाम है ना सवेरा है तनहाओं है फिर भी तनहा नहीं डर ये है के पना हो न जाओं अपना फीड़ा को पूरा का पूरा देखा है कुछ सीखा है कुछ समझा है आप गानों को अच्छे से गिटार के पर प्ले कर पा रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्स्राइब करें और अपना फीडबेक देना बिलकुल ना बोलें थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू सो मच